Live cities की नाइट बुलेटिन दिन भर बिहार में आपका स्वागत है। मैं गरिमा भारती। सबसे पहले आज की सुर्खियों पर एक नजर। केंद्रीय बजट का मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया स्वागत, जबकि उपेंद्र कुशवाहा ने बजट को बिहार के लिए बताया निराशाजनक। बीजेपी ने बजट को बताया जनहित में, तो RJD समेत विपक्षी दलों ने कहा महंगाई और बढ़ेगी। बिहार में 7 फरवरी से खुल जाएंगे शिक्षण संस्थान। नीतीश कैबिनेट की मीटिंग में 6 एजेंडों पर लगी मुहर। 25 फरवरी से शुरू होगा विधानमंडल का बजट सत्र। बिहार बोर्ड की इंटरमीडिएट परीक्षा आज से शुरू। पहला दिन मैथ्स और हिंदी की हुई परीक्षा। बीपीएससी ने 67वें पीटी के लिए जारी की नई तारीख। सूबे के एक और अधिकारी पर ईओयू ने कसा शिकंजा। बाजपट्टी के बीडीओ के 3 ठिकानों पर एक साथ हुई छापेमारी। पटना सिटी में आज सुबह अपराधियों ने युवक को मारी गोली। भागलपुर में माचिस कारोबारी के स्टाफ से 3 लाख की लूट और पटना सिटी में हुई 17 लाख की लूट में बेटा बहू की साजिश का हुआ खुलासा। अब खबरें विस्तार से। केंद्र सरकार की ओर से आज केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपना चौथा बजट पेश किया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने केंद्रीय बजट का स्वागत किया है और इसे सकारात्मक बताया है। नीतीश कुमार ने कहा कि पिछले 2 वर्षों से देश का विकास कोरोना के कारण प्रभावित रहा है। इन विषम परिस्थितियों से निकलने के लिए केंद्र सरकार ने अपने बजट के माध्यम से देश के विकास की गति को बढ़ाने के लिए कई कदम उठाए हैं, जो सराहनीय है। संतुलित बजट पेश करने के लिए मैं केंद्र सरकार को बधाई देता हूं। केंद्र सरकार के द्वारा देश में बड़े पैमाने पर आधारभूत संरचना के निर्माण का निर्णय भी स्वागत के योग्य है। केंद्रीय बजट को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भले ही स्वागत योग्य बताया, लेकिन उन्हीं की पार्टी के वरीय नेता ने इसे निराशाजनक बता दिया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं जेडीयू संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा की। उपेंद्र कुशवाहा ने ट्वीट कर कहा कि केंद्रीय बजट विकसित राज्यों के लिए ऐतिहासिक है, परंतु बिहार के लिए निराशाजनक। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग को अनसुना कर हम सभी बिहार वासियों को निराश कर दिया है। इसके साथ ही उन्होंने नरेंद्र मोदी से गुहार लगाते हुए कहा कि देश के प्रधान बिहार पर दे ध्यान। दरअसल देश के प्रधान वाला हैशटैग पिछले कुछ दिनों से जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ट्विटर अकाउंट पर चला रहे हैं। वे बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की लगातार मांग कर रहे हैं। केंद्रीय बजट का बिहार में बीजेपी के मंत्रियों और नेताओं ने जोरदार ढंग से स्वागत किया, जबकि विपक्ष ने इसे आंकड़ों का खेल बताया है। यहां तक कि एनडीए में शामिल पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी की पार्टी हमने भी इसे चुनावी स्टंट बताया। बीजेपी के वरीय नेता सुशील कुमार मोदी, उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद, पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी, श्रम संसाधन मंत्री जीवेश मिश्रा समेत बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने इसका स्वागत करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण को बधाई दी है। दूसरी ओर RJD के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कहा कि इस बजट में कुछ भी नहीं है। वहीं कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा ने कहा कि BJP की सरकार ने बिहार के लोगों को ठगने का ही काम किया है। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव बोले, यह बजट नहीं जनता के लिए चपत है। बिहार में 7 फरवरी से सभी शैक्षणिक संस्थान खुल जाएंगे। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि राज्य में कोरोना संक्रमण के मामले अब काफी कम हो गए हैं। इसे देखते हुए विभाग सभी शिक्षण संस्थानों को खोलने की तैयारी में है। हालांकि क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में इसको लेकर अंतिम फैसला लिया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि 7 फरवरी से प्राइमरी से लेकर हायर सेकेंडरी तक के स्कूल और कॉलेजेस खोल दिए जाएंगे। ऑफलाइन क्लासेस की व्यवस्था फिर से बहाल की जाएगी। बिहार विधानमंडल के बजट सत्र का ऐलान हो गया है। 25 फरवरी से 31 मार्च तक बिहार में बजट सत्र होगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आज हुई कैबिनेट की बैठक में कुल 6 एजेंडों पर मुहर लगाई गई। इनमें गृह विभाग, निर्वाचन विभाग, परिवहन विभाग, मंत्रिमंडल सचिवालय और संसदीय कार्य विभाग से जुड़े एजेंडे शामिल हैं। बिहार अग्निशमन सेवा को प्रशिक्षण एवं उनके संस्थान के विकास के लिए 8,25,000 रुपए के आवंटन की स्वीकृति दी गई है। इसी तरह पटना जिला अंतर्गत बहादुरपुर थाना और पूर्वी चंपारण के पिपरा कोठी थाना के भवन निर्माण के लिए कृषि फॉर्म की जमीन ली गई है। इसकी भी स्वीकृति कैबिनेट ने दे दी है। सीएम के सलाहकार की नियुक्ति के प्रस्ताव को भी कैबिनेट ने अपनी स्वीकृति दे दी। बिहार बोर्ड की इंटरमीडिएट परीक्षा आज से शुरू हो गई है। इसके लिए पूरे प्रदेश में 1471 सेंटर बनाए गए। इस बार 13 लाख से अधिक परीक्षार्थी एग्जाम दे रहे हैं। इसके लिए राजधानी पटना में भी 84 परीक्षा केंद्र बनाए गए। वहीं कोरोना से सुरक्षा को लेकर बिहार बोर्ड की ओर से विशेष गाइडलाइन जारी की गई है। इसके अलावा कदाचार मुक्त परीक्षा के लिए भी अलग से गाइडलाइन जारी की गई। हालांकि ठंड को देखते हुए परीक्षार्थियों को जूता मोजा पहनकर केंद्र के भीतर आने की छूट दी गई है। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर के अनुसार पारदर्शी, कदाचार मुक्त और कड़ाई के साथ परीक्षा कराने को लेकर बोर्ड संकल्पित है। सभी जिलों के डीएम, एसपी तथा जिला शिक्षा पदाधिकारी को आवश्यक निर्देश दिए गए हैं। केंद्र से 200 मीटर के रेडियस में धारा 144 लगाई गई है। परीक्षा में सुरक्षा व्यवस्था जोनल, सब जोनल तथा सुपर जोनल स्तर पर की गई है। साथ ही परीक्षा केंद्रों पर पर्याप्त संख्या में पुलिस बल और पदाधिकारियों की भी प्रतिनियुक्ति की गई है। बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी ने 67वें पीटी की नई तारीख जारी कर दी है। बीपीएससी के joint secretary sir exam controller Amarendra Kumar के अनुसार 67वें पीटी का आयोजन 30 अप्रैल 2022 को किया जाना है। बीपीएससी के अब तक हुए पीटी में इतने अधिक आवेदन कभी नहीं आए थे। पहली बार इतनी बड़ी संख्या में युवा इस परीक्षा में शामिल हो रहे हैं, इसलिए इंतजाम भी बड़े करने पड़ेंगे। इस परीक्षा में 6 लाख से अधिक आवेदन अब तक आए हैं। अभ्यर्थियों की इतनी अधिक संख्या के बाद ही 23 जनवरी को होने वाली परीक्षा स्थगित की गई थी। इसी बीच आयोग के कई पदाधिकारी और कर्मी कोरोना पॉजिटिव भी हो गए। इसकी वजह से भी पीटी में देरी हुई।
बिहार के एक और बड़े पदाधिकारी पर आर्थिक अपराध इकाई यानी कि EOU ने शिकंजा कसा है। सीतामढ़ी के बाजपट्टी प्रखंड के BDO Sanjeet Kumar के 3 ठिकानों पर आर्थिक अपराध इकाई की टीम ने एक साथ छापा मारा है। EOU के DSP Rajneesh Kumar के नेतृत्व में BDO Sanjeet Kumar के पटना स्थित 2 ठिकानों, धनरवा के मनोरी ग्राम स्थित पैतृक आवास के अलावे पटना में ही गोपालपुर थाना क्षेत्र के अब्दुल्ला चक में बने भव्य मकान में छापेमारी की गई। इसके अलावे सीतामढ़ी में बाजपट्टी स्थित प्रखंड कार्यालय में भी छापेमारी की गई। BDO के पास 1,26,75,368 रुपए की संपत्ति का पता चला है, जो उनकी अनुमानित आय से 96% अधिक है। आपको बता दें कि कल ही आर्थिक अपराध थाना में BDO Sanjeet Kumar के खिलाफ धारा 13(2), धारा 13(1) का बी और भ्रष्टाचार निरोध अधिनियम 1988 संशोधन 2018 के तहत प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। पटना सिटी में आज सुबह उस समय सनसनी मच गई जब अपराधियों ने एक युवक को गोली मार दी। गोलीबारी की घटना के बाद लोगों में दहशत का माहौल कायम हो गया। आनन फानन में लोगों ने घायल को इलाज के लिए पास के एक नर्सिंग होम में भर्ती कराया, जहां उसकी स्थिति गंभीर बनी हुई है। युवक की पहचान कौवाकोल निवासी रंजीत चौधरी के रूप में की गई है। चौक थाने की पुलिस ने मौके पर पहुंचकर छानबीन की। बताया जाता है कि रंजीत चौधरी सुबह में मॉर्निंग वॉक के लिए निकले थे। इसी दौरान अपराधियों ने उसे गोली मार दी। एक बाइक पर सवार होकर 3 अपराधी पहुंचे थे। लोगों की भीड़ जुटते देख तीनों अपराधी बाइक से फरार हो गए। उधर पटना सिटी में कल 17 लाख की लूट का भी खुलासा पुलिस ने कर लिया है। DSP Amit शरण के अनुसार इसमें 65 वर्षीय पीड़िता गिरिजा देवी के ही बेटे और बहू की साजिश का पता चला है। CCTV कैमरे में अपराधियों की पहचान हुई है। भागलपुर में दिन दहाड़े लुटेरों ने माचिस कारोबारी ओम प्रकाश बबुना के स्टाफ शेखर यादव से 3 लाख रुपए लूट लिए। शेखर आज सुबह लगभग 10 बजे अपने घर से कैश लेकर खलीफाबाग चौक स्थित IDBI bank जा रहे थे। बैंक से कुछ दूर पहले ही सुनसान जगह पर लुटेरों ने उसे ओवरटेक कर रोक लिया और घटना को अंजाम दिया। लुटेरों ने हथियार के बल पर रुपयों से भरा झोला झपट लिया और फिर वे आसानी से भाग निकले। स्टाफ ने जब लूट का विरोध किया तो उसके साथ मारपीट भी की गई। घटना के बाद इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। आसपास के लोगों की भीड़ जुट गई। सूचना पाकर पुलिस भी मौके पर पहुंची। हालांकि इस मामले में अब तक किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है। पुलिस के अनुसार CCTV footage को खंगाला जा रहा है। Live cities की नाइट बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। खबरों की दुनिया में बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। साथ ही साथ आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।